मैं कॉलिग एमांशो मिश्रा is now joining me on the story एमांशो एक बहुत बड़ी चीज जो पुलीस साफ कर चुकी है इस टाइम वो ये है कि जितनी भी कॉंस्पिरेटर्स थे वो कई बार पहले मिल चुके थे और प्लान ये था कि दिली के अंदर जब ये सब कर लेंगे उसके बाद कुछ दिनों बाद इन सब को एक बार फिर से दिली के अंदर एक मुलाकात करनी थी पिल्कुल देखे क्योंकि जो इनकी तैयारी थी वो कोई एक दो दिन की तैयारी नहीं थी आप देखे करीब डेड़ साल से ये इस तैयारी में जुटे हुए थे इस दोरान इन्होंने कई मीटिंग की मैसूर में मीटिंग की इसके अलावा दिल्ली में मीटिंग की फिर इन्होंने रेकी की और आप देखे रेकी कितनी माइन्यूटली की गई कि कहां से वो क्या चीज ह जिस पे security जो कर्मी होता है वो ध्यान नहीं देता और फिर उनको जूते का उन्होंने जब रेकी किया और फिर देखे जूते में कैसे कोई cavity बनाई जा सकती है तो उसके लिए special जूता डिजाइन करवाया गया extra rubber soul नीचे जुरवा करके उसमें cavity बनाई करके तब वो color canister को उसमें adjust किया गया और उसके बाद उसे ले जाए गया अब पुलिस देखे आगे क्या कर रही है आगे चुकि पुलिस को इसमें larger conspiracy की कहीं न कहीं एक भनक नजर आ रही है और इसके लिए देखे उसकी वजह क्या है क्योंकि जो phone थे वो तोड़ दिये गया और सिर्फ चार ने जैसे पहले आ रहा था कि ललित ने वो चार phone जो उनके थे उनको तोड़ा लेकिन फिर ये पता लगा कि ललित ने तो अपना भी phone यानि 5 के 5 phone ललित ने जो पहले लोग arrest हुए थे वो तोड़ दिये अब इसके ब बिहार का रहने वाला है लेकिन वो बंगाल में भी काफी समय रहा है तो अलग अलग स्टीट के एक एक आदमी एक साथ एक प्रेटफॉर्म पर कैसे पहुँचे पुलिस इस चीज को investigate कर रही है कि क्या किसी सोची समझी साजिश के तहत इन सब को एक प्रेटफॉर्म पर पुलिस इमांच में इनको लेकर रेट भी आगे की जा रही है जी एश्वरया प्राइब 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 देने के लिए। प्राइब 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 फिए विए le ओ established इंख महेश हैस चाल स्थाजर संसाफित इर फिरत्पार चाना चार। मोरे जब संसाफिछलेश एंगे इता इंगराशव परोग। सोर्स सब्सक्राइब पोल्ग नाय करें लालट जहा, ललद फोस्टित, इंडान्या और कोमलेस ओंप धूम्नेय झालाफे टा öस्टेस्टीॉ आन्या वोलदिट अपोस्टित इन्चछ पूर्टैस्ट अम्ट motivated कहां ये थारता है ये तो कोई पता नहीं हम लोग को In their ongoing investigation, police have said that the accused wanted to create anarchy in the country and compel the government to meet their demands. Police also suspect the involvement of foreign funding and are probing terror links. The Delhi police is mainly focusing to unearth whether or not there was any terror funding from any foreign country. The fact that these youth were actually linked via social media is something the Delhi police is closely observing. They are going through all their social media accounts but primarily they are trying to see if at all there is any foreign involvement to actually create this uproar that they managed to on the 13th of December. The way the parliament attack was plotted and executed, investigators are not ruling out a larger conspiracy. Bureau Report, India Today